गुड माली फ्रेंट्स क्या आप भी डारेक्ट सेलिंग बिजिनेस करते हैं फ्रेंट्स अगर आप डारेक्ट सेलिंग बिजिनेस करते हैं तो फ्रेंट्स आप जीज भी कंपनी में काम कर रहे हैं अगर आप अपने उपर बिलीब कर लिए फ्रेंट्स तो इस कंपनी के ताप लेबल आपको चीप करने से कोई नहीं रूप पाएगा लेकिन सबसे पहले आपको अपने उपर फ्यत करना पड़ेगा अगर इसको घराई से समझ लिए तो आप लोग 100% सफल हो जाएंगे अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किये तो इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए लाइक भी कर दीजिए फ्रेंट्स होता क्या है हमारे तीमाग में दो तरह की चीज़ा आती है पाश्टिप और में सफल हो सकते हैं लेकिन अगर निगटिव सोचेंगे तो इस काम में सफलने हो सकते हैं क्यों क्यों सफने ऽौन है तो आपको अपने ऊपर हंड़ेजले करना होगा यसे मैं काम कर सकता हूं जब तक आप अपने उपर बिलीब नहीं करेंगे इस जमाना क्यों करेगा फ्रेंड्स हमें सबसे पले अपने उपर बिलीब करना है फ्रेंड्स मैं आप से पूछता हूं अगर कुछ लोग आप पे उंगली करें या आप पे बिलीब नहीं या आप पर सक्क्रें कि आप सपन नहीं हो सकते हैं फ्रेंट्स मैं आप से पूछता हूं कि बिलीब मेरा विश्वास मेरा कांफिडेंस मेरा दूसरा आदमी हमारे कांफिडेंस हमारे सोज हमारे जजबे के बारे उसको नहीं पता है जो भी आदमी हमारे पर निगेटिव सोच उसार पर हमारे बारे में सोच छोटा है उसका सोच छोटा है कि अंधर को eradicates मिला कि दोनों बाज बहुत अच्छा था राजा उसको लाए अपने दर्बार में मंत्री को दिये कि इस बाज को बाज का बच्चा था इसकी परवरिश किया जाया जब यह उड़ने लगेगा तो मैं इसको देखने के लिए आऊंगा कि कैसा यह आसमान में उड़ता है कि मंत् ॐ चीनि परवर्यूं करने लगा कि परोरिश करने लगा कि कुछ समय बाद कि मैं इस परवरिश करने में लगा आएक की तो परवरिश करने लिए लेकिन बांजने जने के लिए जने तो अकास में चला जाता था, लेकिन एक बाज ने उड़ता था, तराजा जब देखने के लिए आये, जब वो देखें कितने एक पछी एक बाज तो उड़ रहा है, दूसरा का ने उड़ रहा है, तराजा ने मंतरी से बोला, किसी एक्सपर्ट को ले जाो, उससे पुछो, कि कि दूसरा क्यों नहीं उड़ा है तो जो मंत्री थे अपने राज में डूड़ोना पिटवा दिये कि बाज को जो उड़ा देगा उसको काफी नाम देंगे तो उसमें से एक बेक्त कुछ समय बाद उस बाज को लेकर आया राजा के दरबार में जो बाज नहीं उड़ा था उसको भी उड़ा दिया तो राजा ने पूछा उस इक्सपर्ट से कि आपने इस बाज को कैसे उड़ाया तो उस इक्सपर्ट ने बताया कि मैं इस बाज को ले गया उड़ाने के लिए तो देखा इस बाज में कमी क्या है बाज क्यों ने उड़ रहा है तो मैं जब बाज को उड़ाता था बाज थोड़ी उपर जाने के बाद एक डाल थी उस डाल पर जाके बैढ़ जाता था तो म रने यह चो डाल था डाल को काड़ दिया जब वह डाल कड़ गया तो बाच आसमान में अभी ऊपर उणी लगा कि दराज़ा बहुत खुश हुए उस पर से और फ्रेंड्स यहीं होता है यहें हमारे लाइफ में भी होता है कि हमारे लाइफ में भी समस्य आती हैं चुनोती आती हैं हम लोग थोड़ा सा समस्य आने पर बैठ जाते हैं हम लोग कंफ़र जो ने बैठें हम लोग भी बड़ाबर मेंनत करते रहें बराबर एक्सल लेते सब्सक्राइब करना है अन्य लोग इनके सोच्छोटे हैं वह आपके इरादे को सपनों को नहीं मार सकते ताप लोग इस धरती की सबसे खुब्सूरत लाजबाब बिजनेस में फ्रेश टेटे रहना है एक्सल लेते रहना है हारना नहीं यह कंफ़र जोन में नहीं बैठना फ्रेंट्स आप सब की सपने पुरे होंगे अगर मेरे चैनल को फ्रेंट्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये सब्सक्राइब अगर बराबर हां मेनत करता रहे एक्सल लेता रहे कफ़र नहीं बैठे तो हैं सफल हो सकता है तो इस वीडियो को ज्यादा-ज्यादा शेयर करें फ्रेंट्स ज्यादा-ज्यादा करिए इतने लोग इस वीडियो को देखेंगे उतने लोग अपनी लाइफ में आगे बढ़ झाल झाल झाल